क्या कारा है क्वेस्टिन कि a chord of a circle of radius 12 cm chord of a radius of a circle is 12 cm subtend an angle of 120 degree at the center find the area of the corresponding segment of a circle सबसे पहले chord समझते हो ना सरकल का तो सरकल का एक कॉड है वो किस और उस सरकल का radius कितना दिया है हमें 12 cm तो जो कॉड है हमारा वो center पे कितना एंगल बना रहा है 120 degree मतलब यह पूरा एंगल हमें कितना दिया है 120 degree आगे पड़ो कर रहा है कि find the area of the corresponding segment of a circle तो segment पढ़ाए थे ना रोटी का टुकडा रोटी का जो टुकडा होता है वही क्या होता है हमारा segment आज sector होगा तब sector होगा तो यह पूरा लेना होगा यहां से लेके नीचे तर यह पूरा लेना पड़ेगा है कि नहीं तो इसका मतलब रोटी का टुकडा जो है segment होता है circle के segment को हम लोग बोलते हैं जैसे line segment का मतलब line का टुकडा उसी तरह से circle का segment का मतलब circle का टुकडा मतलब इसका area निकालना है तो हम क्या बोले थे इसका area निकालने के लिए formula क्या था area of segment is equal to क्या होता था जारा बताओ area of पहले होता था sector अब माइनस area of triangle OAB OAB का triangle का area घटा देते थे sector के area में से याद करो तो यह sector पूरा हुआ करता था इस पूरे के area में से हम लोग triangle का जो area है उपर वाला अगर हटा देंगे तो हमारा required area क्या हो जाएगा निकल जाएगा तो इसके लिए क्या होता था formula तो area of sector का formula क्या होता था भाई theta by 360 into pi r square फिर minus area of triangle क्या पताया थे 1 by 2 into r square sin theta है ना बढ़िया है बहुत बहुत बढ़िया है यहां से क्या करेंगे theta का value क्या लेंगे 120 by 360 पाई का value बाई सान ने क्या बोला है लेने के लिए तो 3.14 रेडियस जी क्या बोले है भाईया जी 12 तो 12 into 12 minus 1 by 2 r square जरा बताओ sin 120 degree का value जानते हो sin 120 degree का value जानते हो तो याद करो जब हम लोग formula प्रूफ किये थे triangle का area 1 by 2 r square sin theta तो तुम्हें याद है कि sin theta कैसे आया था 2 sin theta into cos theta से आया था कि नहीं जो area of triangle आया था हमारा वो 1 by 2 r square के बाद ये पूरा हुआ करता था तो इसके जगा पे हम sin theta लगते थे तो आप sorry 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 बहुत बड़ा sorry sin theta by 2 और cos theta by 2 हुआ करता था तब जो हम इसको sin theta लिखा करते थे याद है 2 sin theta by 2 into cos theta by 2 तो वह ही करेंगे theta का आदा कितना degree होता है 60 degree होता है ना तो ये जो sin theta है उसको हम 2 into sin theta by 2 into cos theta by 2 लिख देंगे अब अगर 120 degree रखेंगे तो 120 का आदा 60 120 का आदा 60 और हम sin 60 degree भी जानते हैं और cos 60 degree भी हम जानते हैं ये 0 से 0 कट गया बारतिया 36 हुआ हुआ ना कहां पर दिक्कत है रहा हो रहा है अभी हम बोले ना कि sin theta का फर्मूला याद रखना 2 sin theta by 2 into cos theta by 2 और जब हम area of triangle प्रूफ किये थे कि 1 by 2 r square sin theta उसमें ये sin theta यही से आया होता है 1 by 2 r square जो sin theta होता है उस sin theta में ये लिखा होता था हम बोले थे कि class 11 में ये प्रूफ किया जाएगा कि sin theta 2 sin theta by 2 into cos theta by 2 कैसे आता है और नहीं तो तुम sin 120 degree का value रटल लो ना क्या होता है sin 120 degree का value तो इसको लिख लो sin 180 minus कितना? 60 degree तो ये होता है sin of 60 degree और sin of 60 degree कितना होता है जी? root 3 by 2 तो sin 120 degree का value अगर तुम डारेक्ट याद रख सकते हो root 3 by 2 तो और बेटर है नहीं याद है तो आप 2 sin theta by 2 into cos theta by 2 लिख दें इससे फाइदा क्या होगा? कि sin theta का angle theta by 2 होने से 120 के जगा पर आप 120 बटे दो लिख होगे तो वो 60 degree में convert हो जाएगा और उसका value हम लोग जानते हैं समझ रहे बात को ना? चलिए तो अब जो इस question को हम लोग बनाते हैं calculation है थोड़ा सा लेकिन कर लेंगे अब ज़रा बताईए कि यहाँ से कितना आ रहा है यह देखिए यह जो है ना? 1 by 3 और into 3.14 और into 12 into 12 और minus 1 by 2 फिर into 12 into 12 फिर into 2 क्या इस 2 को 2 से काट दें? तो यह sign of 60 degree और कॉस ओप 60 degree होगा कि नहीं होगा? बोलिए अब तुम कहोगे कि यह सर क्यों नहीं काट रहे हैं? अब क्यों नहीं काट रहे हैं? तुम बताओ क्यों नहीं काट रहे होगे? काटो कोई दिक्कत नहीं है 3-4 के 12 इन्टू 48 माइनस इसको अभी माद काटो 12 इन्टू 12 sin 60 degree का वैलू रूट रंदर 3 बाई 2 और कॉस आट डिक्का वैलू 1 बाई 2 तो यह 2 दुना के 4 तिया 12 कटा ना? अब यह कितना है? 3.14 इन्टू 48 माइनस 36 और इन्टू रूट 3 का वैलू बोला गया था लेने के लिए अब इसका मल्टिप्लाइस में करो इसका मल्टिप्लाइस में करो और क्या कर दो? घटा दो आया बात समझ में? तो आंसर पूड़ा कर दे या कर लोगे? कर लोगे अब क्वेशन नंबर 8 देखते हैं इसको प्रिंट कर लिजे क्या है क्वेशन? फिर से पढ़ते हैं कर लोगे कि a horse is tied to a pig at one corner of a square shaped grass field of side 15 meter by means of 5 meter long rope the area of the part of the field in which the horse can graze फिर दुसरा है कि the increase in the grazing area if the rope were 10 meter long instead of 5 meter देखो क्या का रहा है कि एक स्क्वाइर है एक क्या है हमारे पास स्क्वाइर है जिसका साइड कितना है इच साइड 15 meter अ होर्स इस टाइड टाइड मतलब वो रसी धिला विरा नहीं हो रहा है दम टाइड है ना टाइड to a peg at corner of a square saved grass filled offside 15 meter by means of a 5 meter long rope एक corner पे घोड़ा को बांधा गया है रसी से और रसी की लंबाई कि अतना दे दिया गया अब ज़रा बताओ कि घोड़ा जो यहां से चर रहा है तुमारा यहां पे माल लो एक घोड़ा है ना जो क्या कर रहा है चर रहा है तो घोड़ा के जो मुँ में रसी बांधी हुई है मान के चलो यहां पे है ना वो डीला भी हो सकता है टाइट भी हो सकता है लेकिन क्या घोड़ा का जो रसी जो 5 meter है उससे क्या जादा हो सकता है तो वो कितना तक ग्रेज कर सकता है घोम घोम के घोम घोम के कितना तक ग्रेज कर सकता है केवल इतना ही न क्योंकि यह एक चुली सर्कल की तरह वर्क करेगा क्योंकि यह सर्कल का रेडियस हो जाएगा जो हमारा रसी है 5 meter long वो रेडियस की तरह काम करेगा और उसको वो टाइट करके इधर भी आ सकता है चरने के लिए और इधर भी आ सकता है लेकिन कभी भी इस field को चर नहीं सकता है क्योंकि वो बादा गया है इस तरह से तो इसका मतलब जो ग्रेजिंग वाला एरिया है वो तो यही है तो क्या तुम्हें नहीं लग रहा है कि वो ग्रेजिंग का एरिया एक सर्कल का क्वाडरेंट है अगर हम बोलें कि एक ये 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 पूरा पाट का सर्कल है तो क्यों इतना ही तो चर रहा है वो 90 डिग्री तो यहां भी बन रहा है और यह 90 डिग्री बन रहा है तो इस पूरे पार्ट को उच्छा रहेगा तो इसमें यही बोला था कि the area of the part of the field in which the horse can graze उस area को निकालना है जिसमें वो horse क्या कर रहा है ग्रेज कर सकता है तो required area बराबर क्या लिख देंगे पहला पार्ट required area थेटा बटे 360 और into pi r square होगा बोलो अब थेटा के जगा पे हम क्या लिख देंगे 90 degree 90 degree लिख देंगे क्योंकि यहाँ क्या बनेगा square है तो 90 degree और pi का value उन्होंने क्या बोला है 3.14 और radius कितना है इसका जी रसी की लंबाई कितनी होगी 5 meter तो यह हो जाएगा 4 बर में कटेगा और कितना जाएगा यह 4 से काटो इसको या पहले 5 से multiply कर लो पंचों के 20 और 5 एकम 5 और 2 7 और 5 तिया 15 और 10 मलो 2 अंके बाद और divided by 4 अब 4 से डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा जी चारतिया 12 तेरा चौदा पंद्रा तीन साथ चार नमा चात्तिस एक जीरो चार दुना के आठ और चार पच्छे 20 तो कितना हो जाएगा जी 3.925 meter square आंसर देखो तो इसका पहला पाट का गलती किये है हम लोग तो आर का square है ना हम 5 इंटू 5 लिखना भूल गये तो अब एक और 5 का multiply करना पड़ेगा कि ने इसमें बाकी रह गया ना तो after all आप गुना उना divide with rate करने के बाद ही 5 का multiply कर दो क्या दिक्कत है तो 5 का multiply करोगे तो क्या आएगा 55 जा 25 तो 5 तो जा 10 और 2 12 फाइफ और 9 जा 45 और 2 47 फोर हुआ और 5 तो जा 15 और 4 19 15 और 4 19 तीन अंग के बाद दस मलो 19.725 आया है बोलो 19.625 कुछ हुआ होगा गल्ती multiply करने में कि अना 625 कोई दिक्कत नहीं है वो multiply करने में आप क्या करना ना कि पहले multiply कर ले ना आ जाएगा ठीक है ना आ जाएगा अब इसका दूसरा पार्ट क्या था कि का रहा है कि the increases in grazing area बहुत बढ़िया क्वेस्टन है क्योंकि वो नहीं पूछ रहा है कुछ और पूछ रहा है का रहा है कि the increases in grazing area if the rope were 10 meter long instead of 5 meter मतलब कि area में कितना बढ़ोतरी होगा अगर वो कितना कर दिया जाए 10 meter जो long rope था उसके जगह पे कितना कर दिया जाए sorry 5 meter जो long rope था उसका उसके सिर में जो बाढ़ा हुआ था 5 meter long रस्ती अगर उसको 10 meter कर दिया जाए तो वो कितना area बढ़ जाएगा the area increases पूछ रहा है तो बाद वाला area में से पहले वाला area को घटाएंगी तब ना answer आएगा एक ring की तरफ ही गर बनेगा देखो यह 5 meter long है अब 10 meter कर दिया जाए आए 15 meter total था कितना था यह जी तो कुछ न कुछ तो बागी रहेगा ना तो मालो अब गोडा यहाँ आ चुका है अब गोडा तुमारा यहाँ आ चुका है समझ रहे हो तो अब यहाँ से यहाँ तक का पूरा area हम निकाल सकते है कैसे तो उसी फर्मूला में theta बटा 360 तो रहेगा लेकिन pi और capital R square अब करेंगे तो यह तो भाईया 90 degree है तो 1 by 4 ही आएगा pi का value तीन दस में लो एक चार लेना है और radius का value 10 का square लेकिन उन्होंने यह नहीं पूछा था कि वो 10 मीटर रॉफ होने के बाद कितना area पे घास को मतलब चर सकता है उन्होंने पूछा कितना increase करेगा area तो increase करने वाला area केवल इतना होगा 5 मीटर वाला और 10 मीटर वाले के बीच का यही होगा ना केवल तो उसके लिए हमको क्या करना होगा minus करना होगा तो minus करना होगा है ना तो अब बता दो अब बता दो इसका कितना हैगा 4 से काटो इसको 0 दस मलो 7 और कितना बचा 3 और 4 फिर 7 फिर 28 घटाओ 6 0 कुछ गलती कर दिये क्या 32 होगा ना जी चरवाट 32 होगा ना तो 2 0 4 25 इन्टू 10 इन्टू 100 तो 78.5 मीटर स्क्वाइर तो यह तो हुआ एरिया वैन रेडियास इस इक्वल टू 10 मीटर तो इन्क्रीज इन एरिया क्या लिखेंगे इन्क्रीज इन एरिया इस इक्वल टू 78.5 मीटर स्क्वाइर माइनस 19.725 नहीं वो 6 जो आया था वही लिख दो 625 मीटर स्क्वाइर तो आप घटा लो 78.500 जितना बढ़ाना है बढ़ा लो यह 19 हो गया यह 625 10 में से 5 गया 5 9 में से 2 गया 7 और यह हो गया 4 14 में से 6 गया 8 और यह हो गया तुमारा 7 17 में से 9 गया 8 और 6 में से 1 गया 5 58.875 मीटर स्क्वाइर आया है अंसर कोई दिक्कत है तो चलो आज इतना ही अगले क्लास में हम लोग पढ़ेंगे आगे ठीक है कौन सा बोलो चलो देखते हैं करा कि find the area of sector of a circle with radius 4 cm and angle 30 degree sector है ना तो sector का मतलब पता है ना रोटी का टुकड़ा नहीं रोटी का टुकड़ा segment होता है तो यह 30 degree angle जो बन रहा है उसका area निकाल ला है आमको है ना क्या बोल रहा हो पिज्जा का टुकड़ा है सही बोल रहा हो sector जो है वो पिज्जा का टुकड़ा है find the area of sector of a circle with radius 4 cm end of angle 30 degree also find the area of corresponding major sector तो यह हमारा minor sector है ना तो जब तक हम बोल ले थे ना कि area में minor वगरा यूज ना करें तब तक आपको area किसका निकालना है minor का ही तो area of sector में आप minor ही समझोगे वो होगा theta बटे 360 into pi r square theta का value 30 degree 360 pi का value बोला है 3.1 चार लो और radius का value आपको 4 बोला है तो 4 into 4 0 से 0 कट गया और 3 एकम 3 तीन दना चो 4 तीया 12 कट गया आप पहले multiply कर लो 4 चो के 16 4 और 1 पांच 4 तीया 12 फिर divide करो 3 से तो कितना हैगा 3 चो के 12 10 मलो 3 एकम 3 2 और 6 3 और 8 चोबिस 2 0 3 6 के 18 बास हो गया तो इतना centimeter square area या किस चिछ का minor sector का अब major के लिए दो तरीका है निकालने का major मतलब area of major sector का दो तरीका है area of हाँ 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 area of major sector का दो तरीका है पहला तरीका है कि पूरा circle का area आप जानते हो कि नहीं जानते हो तो pi r square में से अगर तुम केवल इतना का area घटा दो ये वाला part का तो केवल कौन सा area बचेगा ये क्योंकि पूरे circle में से केवल pizza का है जो छोटा वाला pizza है उसका area घटा आ रहे हो तो उसका तो आ चुका है ना 4.186 तो 3.14 इंटू r square का मतलब 16 माइनस 4.186 अब 16 का multiply करके घटाने तो आता ही होगा दूसरा method क्या है कि जो area आप sector लिखते हो उसमें theta के जगा पे आप 360 माइनस 30 डिगरी लिख दो बस हो गया तीनसो साथ माइनस 30 डिगरी और बटे 360 इंटू pi r square इतना से अब घटाना उटाना नहीं है बड़े circle में से छोटा ना अगर आप theta का value ये रखते हो ज्यान से सुनो ये रखते हो तो वो खूद खूद जो है वो पूरा area cover कर लेगा जितना में theta आ रहा है तो वो अपने आप ये पूरा बड़ा जो major sector है उसका area को दे देगा तो ये कितना आ जाएगा बताओ 300 30 divided by 360 60 इंटू 3.14 गुने 4 गुने 4 तो आपका 0 से 0 कट गया और 3 एकम 3 एकम 3 एकम 3 तुन नच्छ 4 तिया 12 अब 3 को last में काटेंगे साब multiply करने के बाद है ना तो ये 44 हो गया तो 3 दस में लो एक चार गुने 44 और divided by 3 कर लो गिदा चलो ठीक है और कुछ पुछना है तो चलो यही पर उबर करते हैं प्रिंट कर लो